सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आज का जो हमारा सेशन है वो एमसीक्यू का सेशन होगा, discovering Tut the saga continue. इस पे हम बात करने वाले हैं एक राजा की कहानी जो मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ा दी है, अपलोडेड है यूट्यूब पे, जाके देखिए। आज हम इस सेशन पे करेंगे एमसीक्यू, ठीक है। इलेवेंथ क्लास का टॉपिक है, इस पे हम बात करते हैं। चलते हैं सीधे अपने टेक्स्ट पे, ठीक है। तो ध्यान से चीजों को समझना है, पढ़ना है, नहीं समझ में आए कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है, ठीक है। जिसमें मैं आप लोग को बता दूं, इसमें हमारे जो क्वेश्चन की नंबर ऑफ क्वेश्चन है वो 55 है, जिन पे हम बात करेंगे, ठीक है। 55 क्वेश्चन की टेस्ट सीरीज है जिसको आप ज्वाइन कर सकते हैं REWA INSTITUTE के माध्यम से। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा रहा, हु वाज टूटन खानुम, ठीक है। जो टूटम खानुम है या टट खानुम है, उसका तू या तूतुम खानुम है, उसका जो वो कौन है? वो एक कहना चाहिए कि साइंटिस्ट है और जियोलॉजिस्ट है, या आपका कहना चाहिए इजिप्टियन किंग है, या हिस्टोरियन है, कौन है ये? जल्दी से कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके बताएंगे। बहुत बढ़िया, सभी लोग के कमेंट बहुत जल्दी आ रहे हैं और हमारे अनुराग भैया तो बोल रहे हैं सेकंड का भी आंसर दे दिए, बहुत बढ़िया, एक्सीलेंट वर्क। चलिए मैं आप लोग को आंसर बताता हूँ फर्स्ट क्वेश्चन का सबसे पहले। तो हु वाज टूटन खानुम, तो ये जो थे एक इजिप्टियन किंग थे, ठीक है, जो 3300 साल पहले आज से एक्सपायर हुए थे, मर गए थे। एक ऐसे तरीके से मरे थे कि जिसका पता ही नहीं चला, रहस्यमय तरीके से, ठीक है। इनका जो सिटी स्कैन है वो 5 जनवरी 2005 को कराया गया, ठीक है। और आप लोग को मैं बता दूं कि इनका जो है सिटी स्कैन होने के बाद पहले एक बार एक्सरे भी हो चुका है, ठीक है। तो ये चीज़ भी आप लोग को क्या करनी है, ध्यान रखनी है, उन्नीस सौ अड़सठ में, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है वो है व्हेन डिड टट डाइड। जो डेड हैं, जो टेट हैं, उनका जो मृत्यु है वो कब हुई थी, ठीक है, कब हुई थी उनकी मृत्यु? जल्दी से कमेंट करके आप लोग मुझे बताएंगे क्वेश्चन नंबर टू का आंसर। आई थिंक आप लोग ने दे भी दिया है, ठीक है। और यहाँ पे अरुण जी ने भी दे दिया है, बहुत बढ़िया, अनुराग जी ने, भागीरथ जी, रश्मि जी, नेहा जी, नेहा जी, ठीक है। सभी लोग के आंसर लगभग लगभग क्लियर हैं। मैं आप लोग को बत-, बता भी देता हूं कि जो इनकी मृत्यु हुई थी वो टीनेज में जब ये थे तब इनकी मृत्यु हुई थी, ठीक है। टीनेज जो बेसिकली कहलाती है वो 13 से लेकर के 19 के उम्र के बीच की उम्र कहलाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है, who discovered Tut's tomb and when, ठीक है। तो जो हाँ, टट जो थे, जो राजा थे, उनका जो कब्र था, उसका जो टॉम था, उसे किसने डिस्कवर किया और कब किया, ठीक है, किसने किया और कब किया, ठीक है। इसका आंसर आप लोग को मुझे बताना है, ठीक है। जल्दी से बताइए, कमेंट जल्दी से कीजिए। सभी लोग, जितने लोग लाइव हैं, इतने सारे लोग लाइव हैं, कमेंट कुछ ही लोगों के आ रहे हैं, सभी लोग फटाफट इसके आंसर दीजिए, ठीक है। जल्दी से, जल्दी से, जल्दी से। आज बहुत दिन बाद हजरा जी भी जुड़ी हैं, कहाँ रहती हैं आप लोग? टाइम से क्लास नहीं ज्वाइन करते हैं। चलिए, तो मैं आप लोग को बता दूं who discovered Tut's tomb and when. तो यहाँ पे मैं आप लोग को बता दूं इसका जो आंसर होगा, जो डिस्कवर किया गया था टट्स का टॉम, वो हावर्ड कार्टर के द्वारा किया गया था, ध्यान रखिएगा 1922 में, ठीक है। B option is the right answer. Question number है when was Tut's body taken for CT scan after being found, ठीक है, आफ्टर बीइंग फाउंड। तो यहाँ पे इसका आंसर आप मुझे बताइए, जो सिटी स्कैन है ना उसको आ, कब ले जाया गया सिटी स्कैन के लिए, मतलब कितने साल बाद, ठीक है, ये आप लोग को बताना है। सिटी स्कैन के लिए मैंने आपको बताया था 1922 में इसको क्या किया गया था, खोजा गया था इसके टॉम को, और 80 साल बाद, मतलब आपका कहना चाहिए कि 2002, लेकिन 2005 में ले जाया गया था, ठीक है, 80 साल भले है लेकिन 2005 में ले जाया गया था। तो इसका आप आंसर बताएंगे आफ्टर 18 ईयर्स, ठीक है, 80 ईयर्स, ठीक है। फोर का ऑप्शन क्या होगा आपका, B is the right answer, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट जो है आप लोग का वो मैं आपको बता देता हूँ। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्या है, तो भैया नेक्स्ट है for how many years did Amenhotep three rule Egypt. जो एमेनहोटेप थे, मतलब जो तत् के दादाजी थे या पापा जी थे, उन्होंने कितने वर्ष तक क्या किया था, शासन किया था, ये आपको बताना है, ठीक है। जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए मुझे आंसर इसका, ठीक है, जल्दी से। बहुत बढ़िया रश्मि जी, एक्सीलेंट वर्क, भागीरथ जी, नेहा जी, रोशनी जी, नेहा जी, ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, एक्सीलेंट, एक्सीलेंट। कुलदीप जी बहुत बढ़िया, कुलदीप जी आंसर जल्दी जल्दी दीजिए, महेंद्र जी जल्दी जल्दी आंसर दीजिए, बहुत बढ़िया। चलिए अशोक जी, ठीक है, चलिए मैं आप लोग को आंसर बता देता हूँ। यहाँ पे जो आप लोग का आंसर होगा ना वो होगा 40 वर्ष, ठीक है, मतलब पांच का आंसर जो होगा वो होगा डी फोर्टी वर्ष। और यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि 40 को फोर डिकेड्स भी बोलते हैं, एक डिकेड्स होता है 10 वर्ष का, तो 40 वर्ष मतलब फोर डिकेड्स। तो ये भी आंसर कभी-कभी आपको आ सकता है घूम फिर के, तो आप लोग हर तरह के क्वेश्चन के लिए तैयार रहेंगे, ठीक है। Who prompted the worship of Aten the sun disc, ठीक है, who prompted the worship of Aten, मतलब किसने ऐसी घोषणा की थी कि भैया जो वर्शिप ऑफ अटेन, अटेन की पूजा की जाएगी, कौन है ऐसा राजा, किसने जो है अमुन देवता की पूजा को रुकवाया था, उनके मंदिर तोड़े थे, उनकी मूर्तियों को तोड़ा था, उनके मंदिर को हमेशा के लिए बंद कर दिया था, कौन है वो, कौन है वो दुर्दांत राजा, उसका नाम बताइए मुझे आप लोग, जल्दी से कमेंट कीजिएगा, ठीक है, समय नहीं लगना चाहिए। बहुत बढ़िया, एक्सीलेंट वर्क, बहुत बढ़िया। चलिए आप लोग के आंसर जो सही है मैं आप लोग को बता देता हूँ भैया, वो नाम है ना, आप लोग ध्यान रखिए, एम एन होटेप। ये एम एन होटेप जो है ना, ये राजा हैं फोर नंबर के, ठीक है, एम एन होटेप फोर। इनसे पहले इनके एम एन होटेप जो थ्री थे, ये अमुन राजा की पूजा करते थे, ये अटन की पूजा करते थे। इनका जो इनके बाद का जिनका जो सक्सेसर आया उसने क्या किया, उसने फिर अमुन राजा की जो पूजा स्टार्ट करा दी थी, ठीक है डियर स्टूडेंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के लिए है, what name did Amenhotep four change to, ठीक है, अमरना, अतुल, ठीक है, और आ, क्या नाम है, और अखेन अखेनेटन या एम एन होटेप थ्री, ठीक है, जल्दी से बताइए।
What name did Amenhotep four change to, मतलब अमेनहोटेप ने अपना नाम चेंज करके क्या रख लिया था? अतुल तो नहीं रख लिया था, अमरना तो नहीं रख लिया था? जल्दी से बताइए कमेंट करके, फटाफट फटाफट फटाफट। बहुत बढ़िया। अच्छा, जो लोग YouTube पे इसको पहली बार देख रहे हैं उनको मैं बता दूं, ये REWA INSTITUTE की तरफ से जो लॉन्च की गई टेस्ट सीरीज है, जिसमें आपको सिक्स थाउजेंड क्वेश्चन मिलेंगे, फोर थाउजेंड क्वेश्चन आपको Literature के मिलेंगे, ठीक है, ध्यान रखिएगा फोर थाउजेंड क्वेश्चन Literature के टॉपिक वाइज मिलेंगे, और जुलाई में आप लोग को मॉक टेस्ट भी करवाऊंगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा सब लोगों को, ठीक है। चलिए यहाँ पे मैं आप लोग को बता दूं, अगर आप REWA INSTITUTE से जुड़ना चाहते हैं, ऐप डाउनलोड कीजिए REWA INSTITUTE का, स्टोर पे जाइए और कोर्स व्यू कीजिए, टेस्ट सीरीज ज्वाइन कीजिए, ठीक है, एक अच्छी तैयारी आपकी होगी, ठीक है। यहाँ पे जो क्वेश्चन आपका आंसर होगा वो होगा सी, ठीक है, सी आंसर होगा, और सी का आंसर होगा अखेंटन, ठीक है, अखेनेटन। नेक्स्ट क्वेश्चन मैं आप लोग को बताऊं, for how many years did Tutankhamun rule Egypt? तो तूतनखामुन जो नाम का राजा था या टट नाम का जो राजा था वो इजिप्ट में कितने वर्ष तक शासन किया है, इसको मैंने अभी आपको बताया है। चलिए इसका आंसर बता दीजिए मुझे एट का, जल्दी से बताइए, जल्दी से जल्दी से जल्दी से। यस यस यस, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, एक्सीलेंट, बहुत बढ़िया। एट का बी कौन बोल रहा है? अनुराग जी, क्यों एट का बी होगा आंसर क्या? <clears throat> एट का ए, बहुत बढ़िया। हाँ देखिए मैं आपको बता दूं, जो ये राजा थे टटखानून, ये नौ वर्ष तक जो है राज किए हैं उस इजिप्ट पे, ठीक है। और टीन एज में इनकी क्या कही, रहस्यमयी तरीके से इनकी क्या की कर दी गई थी, मृत्यु कर दी गई थी, ठीक है। डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट क्वेश्चन पे अगर आप भी REWA INSTITUTE से जुड़ना चाहते हैं तो ये नंबर है, इस नंबर पे आप मुझे पर्सनल मैसेज करके जुड़ सकते हैं, कॉल करके जुड़ सकते हैं, REWA INSTITUTE app download कर सकते हैं, यूट्यूब चैनल में हमारे देख सकते हैं, ठीक है, और टेस्ट सीरीज ज्वाइन करके अच्छी तैयारी कर सकते हैं, ठीक है डियर स्टूडेंट्स, ठीक है। अब आप लोग बोलेंगे सर आप अपने टेस्ट सीरीज का कुछ ज़्यादा ही बखान नहीं करते हैं, तो क्या करें, कर देते हैं। आप लोग से नहीं बोलेंगे तो किससे बोलने जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what was found with Tutankhamun body, ठीक है। तो यहाँ पे जो टूटन खानून जो हैं, जिनकी बॉडी कहाँ पे मिली थी हमको, किस जगह पे मिली थी, ठीक है, नहीं सॉरी सॉरी फाउंड विथ, अच्छा इनकी जो बॉडी के साथ क्या-क्या सामान मिला था, क्या-क्या चीजें मिली थी, उसका आपको आंसर बताना है और जल्दी से बताना है, ठीक है, क्योंकि टाइम नहीं लगाना मुझे, ठीक है, मुझे जल्दी से जल्दी क्वेश्चन को सॉल्व करना है, जल्दी बताइए। नाइन का डी आ गया, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, एक्सीलेंट। चलिए तो मैं आप लोग को बता दूं, इसका जो आंसर है, इसमें गोल्ड मिला था वो तो है, बेल्ट मतलब अमीरी वाले सब सामान मिले थे, ब्रॉन्ज रेजर मिला था, ठीक है, गेम्स के लिए चेस मिला था, क्लॉथ्स मिला था, cases of food and wine मिली थी, ठीक है, तो ये चीज मिली थी। ऑप्शन डी नाइन का सही आंसर है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आपका मैं और बता देता हूं, इसको भी आप लोग को क्या करना है, ध्यान रख के चलना है। क्वेश्चन नंबर टेन क्या है भैया, how would you describe Tut's tomb, ठीक है, तो टस, टट्स टॉम जो है ना उसके बारे में कुछ बताइए जरा, डिस्क्राइब कीजिए, कैसे आप डिस्क्राइब कर सकते हैं उसके टॉम के बारे में, ठीक है, मतलब मैं कह दूं कि इसके टॉम के बारे में, इसको जहां दफनाया गया था कब्रिस्तान के बारे में भैया थोड़ा सा डिस्क्राइब करके बताना जरा। तो आप क्या करोगे, बोलोगे सर इसकी जो रॉक, इसकी जो टट की जो टॉम थी ना वो रॉक कट के बीच में थी, है ना, 26 फीट अंडरग्राउंड थी नीचे की तरफ, and which had wall painting, और उसमें क्या थी, वॉल पेंटिंग की गई थी सर। और उसमें ना सर टट का जो आ, फोटो भी उकेरा गया था कि टट ऐसा दिखता था, ठीक है। तो इसका ऑप्शन डी दे देना आप लोग, टेन का डी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन बताइए मुझे, what was in the first coffin. First coffin में आपको क्या मिला, मतलब जो टम्ब थी ना, जो टॉम थी ना, टॉम में फर्स्ट वाले टॉम में क्या मिला, जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए, जल्दी से। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। इलेवन का आंसर दीजिए मुझे। रोशनी जी का आंसर आ चुका है A, garland of olives, lotus petal and cornflower, ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए very good, excellent work, excellent. चलिए मैं आप लोग को आंसर बता देता हूँ। इसका जो आंसर होगा ना भैया इलेवन का होगा आपका ए, ठीक है। गार्लैंड और ऑलिव्स मिला था, ये बिल्कुल सही है। फर्स्ट में लोटस पेटल भी मिला था और कॉर्नफ्लावर भी मिला था, ठीक है। तो ये चीज आप लोग को ध्यान रखना है, इलेवन का आंसर होगा ए, ठीक है। ट्वेल्व नंबर का आंसर मैं बताइए, why did the third coffin put Carter in trouble, ठीक है। जो थर्ड कॉफिन था ना, जो थर्ड जो आ, कहना चाहिए कि कब्र थी, जो क्या बोलते हैं उसको, लकड़ी का ताबूत जो था, उसमें क्या था, ठीक है। पुट कार्टर इन ट्रबल, उसको मतलब काटने, कार्टर को वो क्यों मतलब ज्यादा ट्रबल उसमें, ज्यादा परेशानी, ज्यादा दिक्कत क्यों हुई उसमें, क्या ऐसा था उसमें कि इसको कार्टर को ज्यादा समस्या आई हैं, ठीक है, जल्दी से बताइए। और लास्ट में एक मैं आपसे ऐसा क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आप लोग कमेंट में देंगे, ठीक है, या अभी पूछ लेता हूं, who is Osiris, Osiris जो है वो कौन है, आप लोग का इसका कमेंट में ऑप्शन आंसर देना है, ठीक है। चलिए इसका आंसर मुझे जल्दी से दीजिए। इसका आंसर आपका होगा, मैं आपको बता दूं, पहले मैं आप लोग के आंसर को देख लेता हूं क्योंकि आ, हाँ बहुत बढ़िया आंसर आप लोग के सबके सही हैं लगभग लगभग, yes correct. So dear student इसका आंसर होगा the resins use to cement, मतलब यहाँ पर जो रेसिन्स का यूज किया गया था सीमेंट के लिए, मतलब उसको जमाने के लिए, जिससे जो चोर है ना उसको निकाल ना पाए, ठीक है। Tut to the bottom of the solid gold, और उसके नीचे लगा दिया गया था, जो टॉम के नीचे क्या लगा दिया गया था, सॉलिड गोल्ड लगा दिया गया था, ठीक है। और विच वॉज हार्डनेड इनफ, और जो कि बहुत ज्यादा क्या थी, कठोर थी। तो कार्डनर, कार्डनर जो था ना, कार्टनर, कार्टर, कार्टर ने उसको छेनी हथौड़े से काट काट करके क्या, क्या किया था, निकाला था उसकी बॉडी को, ठीक है। यस, ये ध्यान रखिएगा। REWA INSTITUTE से जुड़ने के लिए इन मैसेज नंबर पे आप मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सएप में बात भी कर सकते हैं, REWA INSTITUTE app download करके आप टेस्ट सीरीज भी ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है।
Best test series 4000 question literature बस के दूँगा, अगर अच्छे से पढ़ लिया ना तो पूरी तैयारी हो जाएगी आपकी। How did Carter remove the ration, तो कार्टर ने जो रेशन जो है, जो लिक्विड पदार्थ है, जो, जो जम गया है गोल्ड के साथ उसकी बॉडी, उसको कैसे रिमूव किया, ये मुझे आप बताइए। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, थर्टीन का आंसर मुझे दीजिए जल्दी से जल्दी से। गॉड ऑफ आफ्टर लाइफ, बहुत बढ़िया, नेहा राठौर जी का आंसर बहुत बढ़िया है। और भी किसी ने दिया है क्या? चरण सिंह जी ने दिया है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, एक्सीलेंट वर्क, एक्सीलेंट वर्क। तो आप सभी को मैं बता दूं, जो गॉड जो है ना आफ्टर लाइफ, मतलब जब हमारी मृत्यु हो जाएगी, हमारी नहीं इजिप्टियन की जब मृत्यु हो जाएगी, तो उस समय की जो मृत्यु के बाद के जो देवता है ना, वो भैया कौन है? तो भैया ओसिरिस हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा, गॉड ऑफ आफ्टर लाइफ उसको ओसिरिस को बोला जाता है, ठीक है। चलिए ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन नंबर हमारा जो थर्टीन है, इसका मैं आपको आंसर बता देता हूँ। थर्टीन का जो आंसर होगा, how did Carter remove the resin, तो भैया कैसल एंड हैमर, मतलब हथौड़ी और छेनी और हथौड़ी के माध्यम से कट कट कर करके पूरे बॉडी को और रेशन को अलग किया था गोल्ड के साथ, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। How did Carter cut the body of Tut, ठीक है, क्यों कार्टर ने बॉडी को कट किया था, क्या रीजन था उसका? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, क्या रीजन था, इसका आंसर आप लोग मुझे बताएँगे, ठीक है, जल्दी से बताएँगे, गोली की रफ्तार के साथ बताएँ, बचाएं, बताएँगे, ठीक है। चलिए डियर स्टूडेंट, तो फोर्टीन का आंसर मैं आप लोग को बता देता हूं। आप लोग के हालांकि आंसर आ चुके हैं, बहुत बढ़िया, एक्सीलेंट वर्क। यहाँ पे इसका रीजन ये था कि first head and then every limb, ठीक है, पहले उस हेड को क्या किया, काटा है ना, और उसके बाद उनकी जो बॉडी है, बॉडी के जो जोड़ हैं, जैसे जोड़ होते हैं ना, घुटने का जोड़ हो गया, घुटने के ऊपर आए तो फिर वो जहाँ पे थाई जुड़ी होती है वो हो गया, उसके ऊपर आए तो जैसे गला जुड़ा होता है, ठीक है, हाथ में जाए तो कोहनी होती है वहां पे जुड़ी होती है, फिर कंधे पे शोल्डर पे जुड़ा होता है, इस तरह से धीरे धीरे अलग किया गया पूरी बॉडी को, ठीक है। और आज की टेस्ट सीरीज का लास्ट क्वेश्चन, क्योंकि ये टेस्ट सीरीज का एक पार्ट है जिसमें मैं केवल आपको 15 क्वेश्चन ही बताता हूं, बाकी के जो इसमें बचे हुए 55 क्वेश्चंस में 15 चला गया, 40 क्वेश्चन वो आपको टेस्ट सीरीज में मिलेंगे, ठीक है। तो चलिए इसका आंसर मुझे जल्दी से बता दीजिए, what did Carter, Carter and his man do after cutting down his body, ठीक है, इसका आंसर मुझे बता दीजिए। 15 का आंसर, 15 का आंसर, 15 का मतलब जो बॉडी थी ना उसको काट के निकाल तो लिया इन्होंने, अब इसको उन्होंने कैसे रखा, क्या किया इसका, ठीक है, कैसे बॉडी को संभाला, क्या किया, तो ये आपसे पूछा जा रहा है देवी सज्जनों। और आप लोग के आंसर भी आ चुके हैं, बहुत बढ़िया। Allow the body remove from box, yes, ठीक है, फिफ्टीन का सी तक आंसर आ चुका है और ज़्यादातर लोगों ने सी ही दिया है। मैं आप लोग को बता दूं, उसकी जो बॉडी थी ना उसको एक वुडन, वुडन बॉक्स पे रखा गया था और उस बॉक्स में पहले सैंड डाल दी गई थी, सैंड की एक लेयर बना दी गई थी और उसके ऊपर इसको रख दिया गया था। और यही सैंड जाकर ना सिटी स्कैन की मशीन में फंस जाती है और वो जो सिटी स्कैन की मशीन है उसका जो पंखा है वो जाम हो जाता है। फिर भैया दो पंखे व्हाइट कलर के प्लास्टिक फैन लेके आया जाता है, उसके माध्यम से जो फैन का काम था वो किया जाता है और उस तरह से पूरी बॉडी का सिटी स्कैन होता है भैया। और सत्रह सौ, सत्रह सौ एक्सरे लिए जाते हैं बॉडी के, ध्यान रखना इसको, ठीक है। चलिए तो देवी सज्जनों आज के लिए इतना ही। हमारे पास बहुत सारे क्वेश्चन हैं लेकिन हम उसको डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि वो टेस्ट सीरीज का पार्ट है। आज की सेशन में इतना ही। अगर आप लोग भी हमसे REWA INSTITUTE से जुड़ना चाहते हैं, टेस्ट सीरीज से जुड़ना चाहते हैं या मेन कोर्स लेना चाहते हैं तो हमारे ऐप REWA INSTITUTE को डाउनलोड कीजिए और उसके माध्यम से आप एक English PGT की शानदार तैयारी कीजिए, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन पे, और नेक्स्ट सेशन पे हम लोग English Grammar का, अ, सिनोनिम्स एंटोनिम्स देखेंगे, उसको देखते हैं, ठीक है। Thank you for watching dear students.